ओ कनेक्ट पर वेबिनार क्रिएट करते समय कई बार यूजर को टेक्निकल इशू का सामना करना पड़ता है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वह कौन सा टेक्निकल इशू है जो ओ कनेक्ट पर वेबिनार क्रिएट करते समय आता है। साथ ही हम बात करेंगे ओ फाउंडर डॉट नेट के अपडेट में जेफरी मार्लॉक के द्वारा संयुक्त राज्य अमेरिका से एक पोस्ट किया गया है, उसी पोस्ट के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मंटन शर्मा। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ओ फाउंडर डॉट नेट के अपडेट में जेफरी मार्लॉक के द्वारा संयुक्त राज्य अमेरिका से यह पोस्ट किया गया है और यह पोस्ट कल सात अप्रैल रविवार को संध्या छः बजकर बावन मिनट में किया गया था। इस पोस्ट में यहाँ पर एक इमेज को लगाया गया है और इस इमेज में यहाँ पर ONPASSIve लोगों को लगाया गया है। यहाँ पर ONPASSIve के सीईओ मिस्टर एस मुफारे के इमेज को लगाया गया है। इस इमेज में यहाँ पर लिखा हुआ है our vision defined the outcome. वहीं नीचे में लिखा हुआ है अपने जीवन की सर्वोत्तम स्थिति में रहने के लिए तैयार हो जाइए। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ओ फाउंडर डॉट नेट में जितना भी टेक्स्ट लिखा हुआ है उस टेक्स्ट को आप हिंदी में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन ओ फाउंडर डॉट नेट के इमेज में जो कुछ भी लिखा हुआ रहेगा उस इमेज को आप हिंदी में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। लेकिन मैंने उस इमेज को हिंदी में कन्वर्ट कर दिया है और हिंदी में कन्वर्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है हमारा दृष्टिकोण परिणाम को परिभाषित करता है। नीचे में यहाँ पर लिखा हुआ है सर्वोत्तम साध्य, पूर्ण एवं अद्वितीय, सफलता सुनिश्चित करता है, उपयोग में सरल, सर्वाधिक मूल्य है, अस्थायी लाभ है। तो हिंदी में कन्वर्ट करने के बाद उस इमेज में कुछ इस तरह से लिखा हुआ आता है। अब हम बात करते हैं कि ओ कनेक्ट पर वेबिनार क्रिएट करते समय यूजर को किस तरह का टेक्निकल इशू आता है। ओ कनेक्ट पर वेबिनार क्रिएट करने के लिए हमें सबसे पहले न्यू इवेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद वेबिनार को सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको टाइटल में वेबिनार का नाम दे देना है, तो मैं इसमें मंटन नाम दे देता हूँ। वेबिनार एजेंडा नेम में आपको कुछ भी लिख देना है, जैसे मैं यहाँ पर डेमो लिख देता हूँ। उसके बाद क्रिएट वाले बटन पर क्लिक करने के बाद इस तरह से लोडिंग लेता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह वेबिनार क्रिएट नहीं हुआ है। यानी जब आप क्रिएट बटन पर क्लिक करते हैं तो कुछ देर तक प्रोसेसिंग होता है और प्रोसेसिंग होने के बाद वह वेबिनार क्रिएट नहीं होता है। और इस तरह का टेक्निकल इशू ओ कनेक्ट पर वेबिनार क्रिएट करते समय यूजर को क्यों आ रहा है, इसकी जानकारी टेक्निकल टीम के पास होनी चाहिए और इस टेक्निकल इशू को जल्द से जल्द सोल्व किया जाना चाहिए, जिससे कि ओ कनेक्ट पर वेबिनार क्रिएट करते समय यूजर को किसी तरह का परेशानी न हो। और अब मैं दूसरी बार फिर से वेबिनार क्रिएट करने का प्रयास करता हूँ। वेबिनार क्रिएट करते समय हमें फिर से न्यू इवेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर वेबिनार को सेलेक्ट करना है, वेबिनार के टाइटल में कुछ भी लिख देना है, वेबिनार एजेंडा में भी कुछ टाइप कर देना है। उसके बाद क्रिएट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से लोडिंग लेता है और यहाँ पर एक पॉपअप नोटिफिकेशन आ जाता है। इसमें यहाँ पर लिखा हुआ है अपग्रेड प्लान।
You can not create more than one meetings per day, upgrade now, और यहाँ पर अपग्रेड नाउ का बटन दिया गया है। और इसका मतलब यह है कि ओ कनेक्ट पर आप पर डे एक मीटिंग से ज़्यादा क्रिएट नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने प्लान को अपडेट करना होगा, आपको ओ कनेक्ट का सब्सक्रिप्शन पैकेज को खरीदना होगा। और इस तरह का पॉपअप नोटिफिकेशन ओ कनेक्ट के फ्री ट्रायल वर्जन में आता है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी ओ कनेक्ट के इस अकाउंट में एक भी वेबिनार को क्रिएट नहीं किया गया है, एक भी कॉन्फ्रेंस को क्रिएट नहीं किया गया है। इसके बावजूद ओ कनेक्ट के इस अकाउंट में वेबिनार क्रिएट करते समय इस तरह का पॉपअप नोटिफिकेशन आ रहा है। इससे पहले ओ कनेक्ट पर वेबिनार क्रिएट करते समय इस तरह का पॉपअप नोटिफिकेशन नहीं आता था और इसका मतलब यह है कि ओ कनेक्ट को धीरे-धीरे एडवांस लेवल पर अपडेट किया जा रहा है। ओ कनेक्ट में कुछ ऐसे अपडेट किए जाते हैं जिसके बारे में यूजर को पता भी नहीं चलता है। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी को आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे comment में पूछ सकते हैं।